ओलो यूटुव फार्म में बेक तो अधर वीडियो देखने वाने कैसे आप लोगव इंडियन बैंक का क्योवाइसी फॉर्म को फिल करेंगे तो इस पर्म को पहले आप लोग मैच करें पलेगी यह है यह ओप कर लेगे नहीं आपके पास अपने आपके पास अप्र बिस पर क जरूर करें और चैनल पर हमारे नए चनल सब्सक्राइब करें के बेल आइकन दवा दें ताकि हमारे नवाले वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सब्सक्राइब यह हमारा इंडियन बैंक का के वाई सी फॉर्म तो चलिए देख लेते हैं कि इसे आप लोग कैसे फील करेंगे तो सबसे पहले यहां पे आपको उपर डेट देखने कुमिलेगा जिस बीडेट को आप इस फॉर्म को जाओगे बैंक में जमा करने ओस दिन का यहां पे डेट लिख़ेंगे यहां पे अकाउंट टप आपको ओलेटी सेविंग लिखा वा रहेगा वहां पे आपको तिक कर देंगे देन यहां पर आपको एक फोटो लगा लेना है ठीक है यहां पर एक फोटो लगा ले उसकाद यह पर को ही बर्सकाइड में ता bring यह नहीं पर आपके पासबूक पर होता है में ला में को अदि कुछ अपका पिले करेंगे यहाँ पर आपको देखने को मिलता है customer number यह क्या होता है उस पर बात करते हैं यह भी आपको पास्बुक पर होता है cif number करके होता है तो वह आप लोग यहाँ पर लिखेंगे यहाँ पर आपको religion select कर लेना है Hindu, Muslim, Sikh, Christian या फिर other है कोई इन सब के अलावा तो other पर टिक करेंगे यहाँ अपने according यहाँ पर टिक करें यहाँ पर date of birth आपको फिल करना है as per अधार कार्ट अपने अधार कार्ट के according ही यहाँ पर date of birth आप लोग फिल करें यहाँ पर आपको category select कर लेना है general या फिर OBC या SC या फिर ST अब यहाँ पर जैसे cross है तापको यह cross नहीं कर देना है जो आपका रहे उस पर simply tick कर देंगे otherwise जो सब नहीं है उसमें खाली छोड़ देंगे ठीके देन आपको यहाँ पर लिखना है अपना full name जो कि आपके account में हो आप को लिखेंगे जब account open करते वक्त आपने दिया होगा तो ओं लिखें यहाँ पर mother name यहाँ पर लिखेंगे तो father name लिख लेंगे यहाँ पर mother name लिखेंगे एक चीज का ध्यान रखे इस फॉर्म को फिल करते वक्त आपको ब्लोक लेटर का यूज करना है कहीं पे भी स्मॉल लेटर का यूज ना करें ठीक है यहाँ पर आपको देखने को मिलता है अगर आपको आगे मिलेगा इस पाउज नेम ठीक है अगर कोई फीमेल है तो वो अपने हस्बेंड का नेम लिखेंगे ठीक है यहाँ डहे नाते है नीचे है निचावरीटी पर निचानालिटी आपका जो भी है ओलड़ी यहाँ पर इंडियन लिखा होता है तो यहाँ पर ओलोग टिक करदें इस जिंडर यहाँ पर मेल फीमेल यहाँ फिर अफ्कर डिकरदेंगे बर्थ प्लेस यहां पर city name जो भी आपका हो जहां पर आपका birthplace हो वो आप लोग यहां पर लिखेंगे यहां पर मैंने आपको समझाने के लिए just an example xyz मैंने कुछ भी यहां पर लिख दिया है नीचे आने पर आपको मिलता है proof of identity POI type submitted मतलब identity proof में आप क्या देना चाहते हैं पैन या फिर अधार कुछ भी आप दे सकते हो मैंने आप पैन लिखा है पैन कार्ड आप लोग दे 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 या फिर अधार कार्ड भी दे सकते हैं अगर आप yes पी टिक करते हो देन आपको यहां पर पैन नंबर फिल कर देना है यहां पर अधार नंबर आपको फिल कर देना है नीचे आते नीचे आने के बाद आपको यहां पर पर्मानेंट एड्रेस अपना फिल करना है जो भी आपका पर्मानेंट एड्रेस हो आप लोग फोन नंबर यह रेसिडेंट और ओफिस अगर आपका कोई ओफिसियल नंबर है तो आप लोग वह यहां पर फिल करें अधरवाइज खाली छोड़ दें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आप लोग कहां तक पढ़े लिखेंगे वह लिखना होता है 10th 12th graduate जो भी हो आपका वह आप लोग यहां पर लिखेंगे occupation nature of business वह लिखना है service करते हो या फिर job है या फिर business है जो भी आपका काम हो वह आप लिखेंगे student है अगर कोई तो student लिखेंगे annual income आपका कितना है मतलब third year आपका कितना annual income होता है वह आप लोग यहां पर mention करेंगे expected annual turnover इस पे आपको खाली छोड़ दे इसे नहीं भी फिल करेंगे अगर आपको पता है तो आप लोग यहां पर लिख सकते हैं employer name यह उनके लिए होता है जो private sector में काम करते हैं उनके लिए ठीक है तो अगर आपका नहीं है ऐसा कुछ तो आपको यहां पर लिख दे नोट एप्लिकेवल ठीक है खाली छोड़ दे नहीं यह भी नहीं लिखेंगे तो चलेगा नीचे आते हैं अब हम लोग address of employer आपको देखने को मिलेगा इसे भी खाली छोड़ दे नंबर ओफ डिपेंडेंट अब आपके उपर कितने परसंड डिपेंडेंट है उनका यहां पर नंबर लिखना है एक दो तीन चार ठीक है वो लिखें net worth as a date यह सब सारा कुछ residential status कि सारा कुछ आप लोग खाली छोड़ दे यह सब आपको फिल नहीं करना होता है बस ऐसे यह दिया गया हुआ है ठीक है नीचे आते हैं नीचे आने पर आपको यहां पर date देखने को मिलता है जिस भी date को आप जाड़ेंग को जमा करने के लिए उ आपना अधार का जी रक्स पेंड करके जमा करना देन बैंक आधिकारी आपको यहां से पार करके अपको दे देदेते हैं यह सारा कुछ फिल करके वह खुद सेही ताकी आपके पास रहे प्रूफ के तौर पर पर कि आपका आपके अकौन्ट में KYC कम्पलीट हो गया है तो इस फॉर्म में आपको बस इतना ही कुछ फिल करना था सुआ होब कि आपका भी यह फॉर्म फिल हो गया हो अगर आपका भी फॉर्म यह फील हो जाता है तो इस वीडियो पर एक लाइक जरूर करें और चैनल पर हमारे नहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दवा दे ताकि हमारे नहीं वाला वीडियो कोनिटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलें